अस्सलाम वालेकुम जी। अभी तक हम लोग जो ब्रशेज़ यूज़ कर रहे थे वो या तो अपनी शेप्स के थ्रू कस्टम strokes को ड्रॉ कर रहे थे या हम लोग लाइब्रेरी में से डिफरेंट कैटेगरीज़ के ब्रश को एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे, ठीक है। तो अब हम लोग इस लेसन में अपने फ़िज़िकल strokes को जो कि एक वाइट पेपर के ऊपर किसी मार्कर को यूज़ करते हुए लगाए गए हैं, इसको हम कन्वर्ट करेंगे डिजिटल ब्रश के अंदर, ठीक है। तो इसको डिजिटल ब्रश में कैसे कन्वर्ट किया जाए, तो सबसे पहले तो हम अपनी इमेज को कन्वर्ट करेंगे वेक्टर strokes के अंदर और उसके बाद strokes को कन्वर्ट करेंगे ब्रशेज़ के अंदर, राइट। तो इसको पहले कन्वर्ट कर लेते हैं जी। तो हमने पिछले लेसन में आ, ये देखा था कि किसी भी इमेज को, किसी भी रास्टर ऑब्जेक्ट को वेक्टर ऑब्जेक्ट में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है, राइट। तो उसके लिए यहाँ पे इमेज ट्रेस का ऑप्शन यूज़ किया था और अगर इस एरो पे क्लिक करें तो हमें मल्टीपल मज़ीद ऑप्शंस भी नज़र आते हैं। तो यहाँ पे जो बेस्ट रिज़ल्ट हमें देगा हम उस ऑप्शन के साथ जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप इस इमेज को देखें तो यहाँ पे कलर्स हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं हैं, यहाँ पे जो इसकी डिटेल्स हैं वो हमारे लिए कोई ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है, इनकी जो शेप्स हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और अगर ये हमें ब्लैक एंड वाइट में मिल जाएँ strokes तो उनको कन्वर्ट करना ज़्यादा आसान है। तो यहाँ से अगर आप लोग इस ऑप्शन को देखें ब्लैक एंड वाइट लोगो, तो इस पर क्लिक करके देखते हैं कि हमें ये क्या रिज़ल्ट देता है, ठीक है। तो ये आपके पास रिज़ल्ट है, इसको हम यहाँ से एक्सपेंड कर लेते हैं और इसको अनग्रुप कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो सबसे ऊपर स्ट्रोक है, इस स्ट्रोक को कॉपी करते हैं और इसको कन्वर्ट करते हैं जी डिजिटल स्ट्रोक के अंदर। अब डिजिटल स्ट्रोक कैसे कन्वर्ट होगा, इसको हम लोग कर लेते हैं जी ग्रुप, इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि जब हम इसको as a pattern brush add करेंगे तो और हम इसको एक किसी पाथ पे अप्लाई करेंगे तो वो पाथ पे ये मल्टीपल strokes कैसे मिलके उस पाथ को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो मैं इसकी एक और कॉपी ले लेता हूँ और इसको मैं दे कलर असाइन कर देता हूँ ब्लू, ठीक है। तो अगर सिर्फ मैं इस स्ट्रोक को एज अ pattern brush के तौर पे ऐड कर दूँ तो जब हम इसको किसी लाइन पे अप्लाई करेंगे तो ये वाला स्ट्रोक दोबारा से जब डुप्लीकेट होगा तो ये अपने साथ कुछ इस तरह से अटैच होगा, ठीक है। और ऐसे ही अगर लाइन थोड़ी सी मज़ीद बड़ी होगी तो ये स्ट्रोक्स आपस में इस तरह से मिलते चले जाएंगे। लेकिन अगर आप लोग यहाँ पे देखें, हमारा जो एक्चुअल, अ, ब्रश है उसके अंदर तो आपको एक डॉट भी नज़र आ रहा है और उसके बाद स्पेस है और उसके बाद लाइन स्टार्ट होती है। तो बिल्कुल ऐसे ही हम लोगों ने अपने इस ब्रश को जब एंड करना है तो हमने कुछ इस तरह से करना है कि जब ये आपस में मिलते चले जाएं तो पता ना चले कि ये कहाँ पे ज्वाइन हो रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे जी, इसको हम करते हैं अनग्रुप, यहाँ से हम कोई डॉट ले लेते हैं, इसको एक डिस्टेंस के ऊपर प्लेस करते हैं, ठीक है। अब डॉट हमने प्लेस कर दिया। अभी भी अगर हम लोग देखें, इसको मैं कॉपी करता हूँ तो ये अब इस तरह से अटैच होगा। तो हम लोग ये भी नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि इसमें गैप भी आना चाहिए। इसको डिलीट करते हैं, इसको जूम करते हैं, तो यहाँ पे हम एक ऐसा ऑब्जेक्ट ऐड कर देते हैं जो विजिबल तो नहीं होगा लेकिन उसकी एग्जिस्टेंस होगी, ठीक है। और उसकी एग्जिस्टेंस की वजह से हमें यहाँ पे कुछ स्पेस मिल जाएगी। तो इसके बहुत सारे मेथड्स हैं, आपको जो मेथड, अ, सूट करता है, जो आपको अच्छा लगता है, आप उस मेथड को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे पेन टूल का इस्तेमाल करूँगा और मैं सिंपल एक यहाँ पे एंकर पॉइंट ऐड कर रहा हूँ। तो इसकी एग्जिस्टेंस तो है लेकिन आप इसको जितना भी जूम कर लें ये आपको नज़र नहीं आएगा। तो इसको मैं ग्रुप कर लेता हूँ, अपने ब्रशेज़ को ओपन करता हूँ और यहाँ से जाके इसको as a pattern brush add करते हैं जी, ठीक है। ये आपके सामने एक प्रीव्यू है इसका, इसको डिलीट करते हैं, ठीक है, और एक सर्कल को ड्रॉ करते हैं, इसको पाथ असाइन करते हैं और इसके बाद इस पर ये वाला ब्रश अप्लाई करते हैं। तो अब आप इसको किसी भी स्ट्रोक पे अप्लाई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अपने brush tool को पकड़ता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे एक स्ट्रोक अप्लाई करता हूँ। सो आप लोग अपने किसी भी स्ट्रोक के ऊपर, किसी भी पाथ के ऊपर, आ, इस जो ब्रश हमने क्रिएट किया है इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप पेन टूल को लेके, आ, कोई पाथ ड्रॉ करते हैं तो उसके ऊपर भी आप लोग अपने इस ब्रश को अप्लाई कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हम लोग अपने फ़िज़िकल ब्रशेज़ को डिजिटल ब्रशेज़ में ऐड कर सकते हैं। तो अगर इसमें से कोई भी नया स्ट्रोक आप लेते हैं, मैं आपको सिर्फ़ और सिर्फ बता देता हूँ कि यहाँ पे इश्यूज़ क्या आ सकते हैं, ताकि आप लोग जब भी अपने फ़िज़िकल ब्रशेज़ को डिजिटल ब्रशेज़ में कन्वर्ट करें, आ, तो आप बेहतर तरीके से उनके एंड पॉइंट्स और उनके स्टार्टिंग पॉइंट्स को, आ, थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर लें, ताकि उसमें जो जब जॉइंट आए तो वो आपको डिस्टर्ब ना करे, ठीक है। जैसा कि अगर हम लोग यहाँ पे देखें, इसको मैं कॉपी करता हूँ और देखते हैं जब ये आपस में मिलेंगे तो ये कैसे मिलेंगे। तो ये देखें, अगर मैं सिर्फ इसको एज अ ब्रश के तौर पे ऐड कर दूं और मैं किसी पाथ पे अप्लाई करता हूं तो ये आपको उस पाथ के ऊपर यहाँ पे एक जॉइंट कुछ इस तरह से नज़र आएगा। तो we do not want this kind of a joint. तो इसमें करना ये पड़ेगा कि इसका ये वाला जो पीछे वाला पॉइंट है ये कुछ इस तरह से एडजस्ट करें कि ये इसके साथ मिल जाए, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे कुछ चीज़ों के साथ प्ले कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल चलें आप लोग देखें, मैं इसके ऊपर चीज़ें अप्लाई करता हूँ और once I am done with it उसके बाद हम आगे इसी लेसन को कंटिन्यू करते हैं। जी तो यहाँ पे मैंने इसको एडजस्ट कर लिया। इसके बाद हम इसको एक कलर असाइन करते हैं, ब्लैक कर लेते हैं और इसको ऐड करते हैं जी एज अ pattern brush और देखते हैं कि क्या रिजल्ट्स हैं। तो मैं इसको as a pattern brush add कर रहा हूँ, ठीक है। इसको हम टिंट्स ऐड, इसका जो मेथड है कलराइजेशन का उसको टिंट्स कर लेते हैं ताकि जब हम लोग कलर चेंज करें यहाँ से तो वो उस पर अप्लाई करें। इसको ओके करते हैं। So there is a stroke. इसके बाद जस्ट अ मिनट, इसको थोड़ा सा अप्लाई करके देखते हैं। राइट, तो जी इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाते हैं और इसको अप्लाई करते हैं सर्कल के ऊपर। इसको पाथ असाइन करें and let's apply the stroke. So this is how the stroke has been applied to our circular path. तो एक चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा कि जब भी आप अपने ब्रशेज़ को कन्वर्ट कर रहे हों तो उसके स्टार्टिंग पॉइंट्स और एंडिंग पॉइंट्स को बेहतर तरीके से कस्टमाइज़ करें ताकि हमारे पास बेहतर रिजल्ट्स आएँ। See you in the next lesson. Thank you so much.